दोस्तों, आज किस क्लास में हम bihar deled entrance exam 2023 के लिए reasoning के प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे। दोस्तों, इससे पहले हम ऑलरेडी 54 क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं। यदि दोस्तों आपने उन सभी क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं किया है तो दोस्तों आप लोग चैनल पर जाकर देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, आज की क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, आज की इस क्लास में हम टोटल टेन क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी से हम स्टार्ट करते हैं क्योंकि इससे पहले वाले क्वेश्चन हम सॉल्व कर चुके हैं। तो आज की इस क्लास में इन सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, reasoning में जो है 15 से 20 टॉपिक से आपके क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। तो दोस्तों reasoning में जो मैं आपको तैयारी करवा रहा हूँ, बस दोस्तों आप इन सभी क्वेश्चंस को कर लीजिए, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा, ठीक है ना। सभी टॉपिक से जो है हम हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चंस करेंगे, तो प्रैक्टिस भी हो जाएगा इससे। तो अभी वर्तमान में दोस्तों हमारा जो टॉपिक चल रहा है लुप्त संख्याएं ज्ञात करना, ठीक है ना, ये टॉपिक चल रहा है और इस टॉपिक के जो है हम हंड्रेड क्वेश्चंस करेंगे, उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक के क्वेश्चंस करेंगे। दोस्तों मैंने आपको कई बार बताया है, इस टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं ना, ये संख्याओं के एक पैटर्न को फॉलो करके बनाया जाता है और वही पैटर्न दोस्तों हमें ढूंढना होता है। तो जैसे इस टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं बॉक्स वाले, इसका नियम होता है दोस्तों कि यदि किसी बॉक्स में तीन कॉलम बना है तो उसमें दोस्तों स्टार्टिंग के जो है हमें दो कॉलम का पैटर्न चेक करना होता है। यदि दोस्तों दोनों सेम पैटर्न को फॉलो कर रहा है कॉलम, तो इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए हम थर्ड कॉलम का आंसर निकालते हैं। अगर चार बॉक्स, सॉरी, एक बॉक्स में अगर चार कॉलम बना हुआ है तो उसमें दोस्तों हम तीन कॉलम चेक करते हैं, तीन कॉलम का पैटर्न। इस क्वेश्चन में दोस्तों 90 में से 81 को माइनस कर दिया गया है और जो आया है दोस्तों उसका वर्गमूल निकाल दिया गया है। जैसे यहाँ पर देखिए 90 में से जब दोस्तों आप 81 माइनस करेंगे तो आपका 9 आएगा और 9 का दोस्तों जब आप वर्गमूल निकालेंगे तो 3 आएगा। देखिए अब इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए दोस्तों सेकेंड कॉलम का हम आंसर पैटर्न चेक करते हैं कि क्या ये सेम पैटर्न को फॉलो कर रहा है। यदि करता है दोस्तों तो ये हमारा नियम होता है कि यदि किसी बॉक्स में तीन कॉलम बने हो और स्टार्टिंग के दो कॉलम सेम पैटर्न को फॉलो कर रहा है तो उन्हीं दोनों पैटर्न को फॉलो करते हुए हम थर्ड कॉलम का आंसर निकालेंगे। तो देखिए सिक्सटी में, सॉरी, सेवेंटी सिक्स में से दोस्तों आप जो है सिक्सटी माइनस करेंगे तो आपका सिक्सटीन आ जाएगा और सिक्सटीन का जब आप वर्गमूल निकालेंगे तो चार आ जाएगा। तो देखिए सेकंड कॉलम भी हमारा सेम पैटर्न को फॉलो कर रहा है तो फिर थर्ड का भी इसी के अकॉर्डिंग हम आंसर निकालेंगे। तो हमें क्या करना है, क्वेश्चन मार्क है तो यहाँ पर हमें नहीं पता है यहाँ पर, तो क्वेश्चन मार्क को दोस्तों हम एक्स मान लेंगे और एक्स में से जो है 49 हम माइनस करेंगे। अब उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमें बराबर में जो है सिक्स, सिक्स नहीं रखना है क्योंकि आप सभी जान रहे हैं उसका वर्गमूल निकाल दिया गया है। तो जैसे ये वर्गमूल है और बराबर में छः, तो आखिर किसका वर्गमूल छः होता है दोस्तों, तो छत्तीस का वर्गमूल छः होता है। या फिर आप वर्गमूल को इस साइड लेकर जाएँगे तो ये वर्गमूल वाला जो साइन है ये स्क्वायर में चेंज हो जाएगा, हो जाएगा ना। तो छत्तीस, तो यहाँ पर हमारा क्या रहेगा, यहाँ पर हमारा छत्तीस रहेगा।
यहाँ पर दोस्तों डायरेक्ट हम 36 लिख देते हैं, ठीक है, इतना तो हम दिमाग लगा ही सकते हैं। तो देखिए x माइनस में x माइनस में 49 बराबर में हम 36 लिख देते हैं। अब दोस्तों x यहीं रहने दीजिए और इसको आप इस साइड लेकर जाएंगे तो ये 49 माइनस में है, बराबर किस साइड में जाकर दोस्तों ये हमारा प्लस में हो जाएगा। तो इन दोनों को आप प्लस कर दीजिए और उसका हम क्या करेंगे देखिए यहाँ पर दोस्तों हम प्लस कर देते हैं, नौ और छः पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह के पाँच, चार और तीन सात और एक आठ, तो 85 हमारा आंसर आ गया यहाँ पर क्वेश्चन मार्क के स्थान पर 85। और दोस्तों आप चेक भी कर सकते हैं सेम पैटर्न का फॉलो, मतलब कि सेम पैटर्न का यूज करते हुए। देखिए 85 में से दोस्तों आप 49 माइनस कर दीजिए तो आपका 36 आ जाएगा और 36 का वर्गमूल निकाल दीजिए तो 6 आंसर आ जाएगा, है ना कितना आसान। दोस्तों इस क्वेश्चन में काफ़ी आसान पैटर्न यूज किया गया है और इससे रिलेटेड हम ऑलरेडी दो तीन क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं। देखिए इस क्वेश्चन में दोस्तों फर्स्ट कॉलम में आप चेक कीजिए कि आखिर इन तीनों नंबर्स को क्या किया गया है जिससे यहाँ पर थर्टीन आया है। तो दोस्तों हम ऐसा कर सकते हैं ना, थ्री और टू को हम मल्टीप्लाई कर देते हैं और सेवन को उसमें प्लस कर देते हैं, तो थ्री थ्री टू जो हमारा सिक्स हो जाएगा और सिक्स और सेवन हमारा थर्टीन हो जाएगा। अब सेम पैटर्न को फॉलो करते हुए हम सेकंड कॉलम को चेक करते हैं कि क्या ये भी जो है सेम पैटर्न को फॉलो कर रहा है। तो फोर फाइव जो ट्वेंटी, ट्वेंटी में और टू प्लस आप करेंगे दोस्तों तो हमारा ट्वेंटी टू हो जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि सेम पैटर्न फॉलो कर रहे हैं। तो सेम वैसे ही जो है इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो वन को आप सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स आएगा और सिक्स में एट जब आप प्लस करेंगे तो फोर्टीन हमारा आंसर आ जाएगा। देखिए दोस्तों ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में दोस्तों आप क्या कीजिए, टू में आप थ्री प्लस कीजिए, तो जब आप टू में थ्री प्लस करेंगे तो फाइव आएगा, फाइव में दोस्तों आप फोर प्लस कर दीजिए, नाइन में आप फाइव प्लस करेंगे, देखिए टू में थ्री प्लस करेंगे तो फाइव आएगा और फाइव में फोर प्लस करेंगे तो आपका नाइन आएगा, नाइन में फाइव प्लस करेंगे तो फोर्टीन आएगा और फोर्टीन में दोस्तों आपको सिक्स प्लस करना है तो यहाँ पर ट्वेंटी आ जाएगा और ट्वेंटी में आप सेवन प्लस करेंगे तो ट्वेंटी सेवन आएगा। तो इस कहने का मतलब ये है दोस्तों कि यहाँ पर जो क्रमागत प्राकृतिक जो संख्याएं होती है ना, वन टू को छोड़कर यहाँ पर थ्री से जो है स्टार्ट किया गया है और तीन चार पाँच छः सात इस तरीके से जो है संख्याओं को प्लस किया गया है, ठीक है ना। इसका आंसर दोस्तों हमारा ट्वेंटी आ जाएगा। कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर लगातार संख्याओं को जो है बढ़ते क्रम में प्लस किया गया है। या फिर दोस्तों आप इस तरीके से भी कर सकते हैं, देखिए इसके जैसा क्वेश्चंस भी दोस्तों हम पहले कर चुके हैं। देखिए इस क्वेश्चन में दोस्तों ये वाला हमारा फर्स्ट कॉलम है, तो इसमें इन तीनों संख्याओं को जो है ना हम प्लस कर देते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जब आप इन तीनों को प्लस करेंगे तो आपका फिफ्टीन आएगा, ठीक है ना। तो बराबर में आप क्या कर दीजिए, ट्वेंटी कर दीजिए यहाँ पर। अब उसके बाद दोस्तों इन तीनों संख्याओं को आप प्लस कर दीजिए, चार और दो छः, छः और तीन नौ, बराबर में यहाँ पर आप फोर्टीन कर दीजिए, इसको लिख दीजिए। अब दोस्तों थर्ड कॉलम में भी जो संख्या है इनको भी आप प्लस कर दीजिए, बराबर में यहाँ पर क्वेश्चन मार्क। अब दोस्तों यहाँ पर जो है ना, इन दोनों कॉलम में आखिर यहाँ पर आप क्या प्लस करें जिससे जो है सेम सेम नंबर आपको प्लस करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर पैटर्न क्या कहता है, पैटर्न दोस्तों आप सभी जानते हैं कि सेम होना चाहिए। तो मान लीजिए दोस्तों यहाँ पर अगर हम पाँच प्लस करते हैं तो पाँच यहाँ पर भी हमें प्लस करना होगा और चेक करते हैं कि क्या ये जो संख्याएं दे रखी थी ऑलरेडी ये आ रहा है। तो देखिए सात दो नौ नाइन और सिक्स यहाँ पर फिफ्टीन होता है, फिफ्टीन में फाइव आप प्लस करेंगे तो ट्वेंटी आ रहा है, ठीक है ना। तो इसी तरीके से यहाँ पर भी हमने फाइव को प्लस किया है तो टू और फोर यहाँ पर सिक्स हो जाएगा और सिक्स दोस्तों और थ्री यहाँ पर नाइन हो जाएगा और नाइन और फाइव फोर्टीन हो जाएगा, यहाँ पर आ रहा है। तो ये वाला हमारा पैटर्न बन गया। तो यहाँ पर भी हम पाँच प्लस कर देते हैं और जो इसको आप प्लस कर दीजिए आपका आंसर आ जाएगा, क्योंकि ये हमने पैटर्न अपनी तरफ से बनाया है। इसको जब आप प्लस करेंगे तो आठ पाँच तेरह, तेरह और सात बीस, बीस और पाँच पच्चीस, ट्वेंटी फाइव इसका आंसर आ जाएगा। देखिए दोस्तों ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में दोस्तों फर्स्ट कॉलम में जो संख्याएं दे रखी है इन तीनों को आप प्लस कर दीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों जब आप इन तीनों को प्लस करेंगे तो आपका दोस्तों यहाँ पर चौबीस और पाँच उनतीस, उनतीस और नौ दोस्तों यहाँ पर अड़तीस आ रहा है। तो सेम इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए हम सेकंड कॉलम को चेक करते हैं कि क्या यहाँ पर भी सेम पैटर्न फॉलो किया गया है, क्या यहाँ पर भी अड़तीस आ रहा है। तो देखिए तीस और सात सैंतीस, सैंतीस और एक यहाँ पर अड़तीस। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि यहाँ पर जो है ना इन तीनों नंबर्स को प्लस कर दिया गया है, ये वाला पैटर्न यहाँ पर यूज किया गया है, ठीक है ना। तो यहाँ पर इन तीनों को हम प्लस कर देते हैं तो देखिए अठारह दून छत्तीस और एक सैंतीस। तो यहाँ पर क्या रखें जिससे हमारा अड़तीस आ जाए, तो एक रखेंगे क्वेश्चन मार्क के स्थान पर, तो इसका राइट आंसर जो है हमारा एक आ जाएगा। दोस्तों ये भी काफ़ी आसान क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में दोस्तों ये वाला जो हमारा कॉलम है इसमें स्टार्टिंग में जो दो नंबर्स दिया गया है ना छः और सात, इन दोनों का दोस्तों स्क्वायर करके जो है इनको प्लस कर दिया गया है। तो देखिए आप जब दोस्तों छः का स्क्वायर करेंगे तो छत्तीस हो जाएगा और सात का स्क्वायर करेंगे तो उनचास, फोर्टी नाइन, और जब आप इन दोनों को प्लस करेंगे तो आपका एट्टी फाइव आएगा। तो सेम पैटर्न को फॉलो करते हुए हम सेकंड कॉलम को चेक करते हैं कि क्या यहाँ पर भी सेम पैटर्न यूज किया गया है। अगर किया गया है तो इसका नियम है कि थर्ड कॉलम भी जो है सेम पैटर्न को फॉलो करेगा। तो देखिए सेकंड कॉलम में दोस्तों क्या करते हैं, आठ का स्क्वायर जब आप करेंगे तो आठ अट्ठे चौंसठ और नौ का स्क्वायर करेंगे तो नौ निम इक्यासी, तो सिक्सटी फोर और एटी वन को आप प्लस कर दीजिए। तो देखिए चार और एक पाँच और एट और सिक्स फोर्टीन, फोर्टीन यहाँ पर आ जाएगा। देखिए तो एक सौ पैंतालीस हमारा आंसर आ गया। आंसर नहीं आया, ये ये वाला हमारा सेकंड कॉलम का पैटर्न है। तो देखिए सेम पैटर्न सेकंड कॉलम में भी चेक फॉलो किया गया है, तो इसको भी सेम वैसे ही कर लेते हैं, हमारा आंसर आ जाएगा। इन दोनों संख्याओं का दोस्तों यहाँ पर हम स्क्वायर कर देते हैं सेम पैटर्न को फॉलो करते हुए और इनको हम प्लस कर देंगे, ठीक है ना। तो 144 प्लस में एक सौ छियानवे, इन दोनों को जब आप प्लस करेंगे तो 340 आपका आंसर आ जाएगा। सॉरी दोस्तों 340 हमारा आंसर आ जाएगा क्वेश्चन मार्क के स्थान पर। देखिए, इसमें भी संख्याओं को दोस्तों प्लस कर दिया गया है। जैसे ये आपका फर्स्ट कॉलम हो गया तो इसमें दोस्तों इन तीनों नंबर्स को जो है ना आप प्लस करके देखिए तो आठ और नौ सत्रह होता है, सत्रह और प्लस में तीस तो यहाँ पर दोस्तों सैंतालीस हो जाएगा। इसी तरीके से दोस्तों सेकंड कॉलम में जो संख्याएं दे रखी है इनको प्लस कीजिए, तो तेईस और सात तीस हो जाएगा। तीस में दोस्तों जब आप सत्रह प्लस करेंगे तो देखिए सैंतालीस हो रहा है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर सेम पैटर्न यूज किया गया है। तो इन तीनों को आप यहाँ पर देखिए प्लस कर लेते हैं और बराबर में हमें फोर्टी सेवन रखना है क्योंकि हमें नहीं पता है। इन तीनों नंबर्स को हम प्लस कर लेते हैं जिस कॉलम में हमें फाइंड करना है आंसर, और क्वेश्चन मार्क के स्थान पर हमें एक्स मानना है और बराबर में फोर्टी सेवन रखना है, ठीक ना। यही हमारा पैटर्न है। अब दोस्तों इन दोनों को आप प्लस कर लीजिए तो यहाँ पर हमारा ट्वेंटी टू आ जाएगा प्लस में एक्स बराबर में फोर्टी सेवन, एक्स यहीं रहने दीजिए, फोर्टी सेवन माइनस में ट्वेंटी टू कर दीजिए तो यहाँ पर हमारा आंसर आ जाएगा। देखिए सात में से दो गया पाँच, चार में से दो गया दो, ट्वेंटी फाइव। देखिए दोस्तों ये काफ़ी आसान क्वेश्चन है। देखिए इन दोनों को यहाँ पर क्या किया गया है जिससे यहाँ पर जो है इस कॉलम में जो 72 है आ गया है, तो नौ अठे बहत्तर, इसी तरीके से दोस्तों बारह नीम एक सौ आठ, तो यहाँ पर आखिर क्या रखा जाए जिससे 36 आ जाए। तो यहाँ पर आप सभी जान रहे हैं कि इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया गया है और इज इक्वल टू थर्टी सिक्स किया गया है, है ना, ऐसे ही किया गया है ना। जैसे जैसे यहाँ पर देखिए पैटर्न आप देखिए बारह नीम एक सौ आठ बराबर में वन जीरो एट आया है ना, इसी तरीके से यहाँ पर किया गया है सेवेंटी टू। तो सेम पैटर्न का यूज़ करते हुए हम इसका आंसर निकालेंगे। नौ गुना में एक्स बराबर में थर्टी सिक्स, एक्स यहीं रहने दीजिए और नौ यहाँ पर मल्टीप्लाई में है, बराबर की साइड में जाकर भाग में चेंज हो जाएगा, नौ चौक छत्तीस, चार हमारा आंसर आ गया। दोस्तों जितना हम प्रैक्टिस करेंगे उतना हमें पैटर्न याद होगा और पैटर्न पर आधारित ही क्वेश्चंस इस टाइप के पूछे जाते हैं। देखिए यहाँ पर दोस्तों आप लोग क्या कीजिए, ऊपर में जो टू नंबर्स है छत्तीस और बहत्तर, इन दोनों को प्लस कीजिए और इन दोनों को प्लस कीजिए और देखिए कि क्या संख्याएं दोनों तरफ बराबर है। तो हम पहले दोस्तों इन दोनों को प्लस कर लेते हैं, थर्टी सिक्स और सेवेंटी टू। तो जब आप दोस्तों थर्टी सिक्स और सेवेंटी टू को जब आप प्लस करेंगे तो यहाँ पर आपका एक सौ आठ आएगा। इसी तरीके से दोस्तों फिफ्टी सिक्स और फिफ्टी टू को हम प्लस करते हैं, देखते हैं कितना आता है। तो इन दोनों को जब आप प्लस करेंगे तो आपका एक सौ आठ आएगा। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि यहाँ पर जो है ना दोनों पक्ष में दोनों साइड में ये जो संख्याएं हैं ये दोनों बराबर है, इक्वल है, ठीक है ना। इसी तरीके से हम इनको भी चेक करते हैं। देखिए अब हम सेकंड कॉलम को चेक करते हैं कि क्या दोनों साइड में जो संख्याएं हैं वो इक्वल है या नहीं है, ठीक है ना। तो 86 प्लस में 59, इनको जब आप प्लस करेंगे दोस्तों तो आपका 145 आएगा। इसी तरीके से इन दोनों को हम प्लस करके देखते हैं तो 45 प्लस में 100, तो यहाँ पर भी 145 आ रहा है। तो कहने का मतलब ये है कि दोस्तों यहाँ पर जो है ना सेम पैटर्न यूज किया गया है, इन दोनों को प्लस किया गया है तो संख्याएं इक्वल है। इसी तरीके से यहाँ पर भी प्लस किया गया है। हमें ये नहीं देखना है कि फर्स्ट कॉलम में प्लस करने पर कितना आ रहा था, हमें ये देखना है कि दोनों साइड बस इक्वल होना चाहिए, ठीक है ना। तो सेम पैटर्न का यूज करके जो है इसका हम आंसर निकालेंगे। तो 35 प्लस में 78 कर दीजिए और बराबर में यहाँ पर क्वेश्चन मार्क के स्थान पर एक्स रख दीजिए और प्लस में 100। अब दोस्तों आप इसको सॉल्व कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो देखिए इन दोनों को आप प्लस कर दीजिए, या फिर दोस्तों आप इसको साइड चेंज करके इस तरीके से भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इस तरीके से। तो आसानी होगा साइड चेंज करने में, एक से यहीं रहने दीजिए और 10 को दोस्तों इस साइड आप लेकर चले जाइए, तो यहाँ पर माइनस में हो जाएगा 10। यहाँ पर दोस्तों हम एक्स लिखते हैं बराबर में, यहाँ पर प्लस हो रहा था ना 35 प्लस में 78 और माइनस में 10। सॉरी दोस्तों यहाँ पर मैंने एक मिस्टेक कर दिया है, I am very very sorry. यहाँ पर 100 है ना, तो यहाँ पर मैंने 10 लिख दिया, 100 हमें लिखना है। यहाँ पर इन दोनों को हम प्लस कर देते हैं तो 5 और 8 यहाँ पर हमारा 13 हो जाएगा और 7 और 3 10 और 1 11। अब 113 में से दोस्तों आप 100 माइनस कर दीजिए तो आपका 13 आंसर आ जाएगा। दोस्तों कई बार कुछ क्वेश्चंस में काफ़ी आसान पैटर्न यूज कर लिया जाता है, लेकिन दोस्तों हमें ध्यान में नहीं आता। अब इस क्वेश्चन में देखिए आप, इस क्वेश्चन में दोस्तों आप क्या कीजिए, इन तीनों को प्लस कर दीजिए और यही वाला पैटर्न यूज किया गया है। लेकिन दोस्तों मैं भी इसको सॉल्व जब कर रहा था तो मैं कुछ अलग ही पैटर्न यूज कर रहा था, लेकिन यहाँ पर इन तीनों को प्लस कर दिया गया। जैसे यहाँ पर छः और सात तेरह, तेरह में तीन आप जोड़ दीजिए तो यहाँ पर आपका सोलह आ जाएगा। सेम पैटर्न को यूज़ दोस्तों सेकेंड कॉलम में भी किया गया, जैसे यहाँ पर दस, दो बारह, बारह और चार सोलह, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, तो सेम वैसे ही यहाँ पर हमें प्लस कर देना है, बराबर में सिक्सटीन रख देना है। नौ और एक दस, एक्स यहीं रहने दीजिए, दस आप इस साइड लेकर जाएंगे तो सिक्सटीन माइनस में टेन हो जाएगा, तो सोलह में से दस जाएगा तो आपका छः आंसर आ जाएगा, ठीक है ना, एक्स बराबर में सिक्स। देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन में भी काफ़ी आसान पैटर्न यूज किया गया है। यहाँ पर दोस्तों ये जो हमारा ये बॉक्स है इसमें चार संख्याएं आप देख रहे हैं, तो इनको दोस्तों प्लस कर दिया गया है। तो देखिए टू और थ्री यहाँ पर फाइव हो जाएगा और फाइव और सिक्स यहाँ पर हमारा इलेवन हो जाएगा। इलेवन में दोस्तों आप एट प्लस करेंगे तो यहाँ पर हमारा नाइनटीन हो गया। इसी तरीके से इस बॉक्स में जितने भी नंबर हैं इनको आप प्लस कर लीजिए, नौ दो ग्यारह, ग्यारह और आठ कितना हो जाएगा, ग्यारह आठ उन्नीस। तो सेम दोस्तों इसमें भी है, सेम तीनों को आप प्लस कर लीजिए, बारह और दो यहाँ पर फोर्टीन हो जाएगा, फोर्टीन और थ्री यहाँ पर दोस्तों हमारा सेवनटीन हो जाएगा। देखिए इस तरीके से कीजिए और प्लस में आपको एक्स रखना है यहाँ पर क्वेश्चन मार्क के स्थान पर और बराबर में नाइनटीन रखना है।
देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, तो ऐसे ही सेम जो है थर्ड बॉक्स में जो संख्याएं दे रखी हैं इनको हम प्लस कर लेंगे और क्वेश्चन मार्क के स्थान पर हम एक्स मान लेंगे और बराबर में हमारा ये पैटर्न बन रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर भी हम 19 रखेंगे क्योंकि सभी बॉक्स को प्लस करने पर हमारा जो है 19 आ रहा है। अब दोस्तों इनको आप प्लस कर लीजिए, तीन और दो पाँच, बारह और पाँच सत्रह हो जाएगा। और तो यहाँ पर आप जो है एक्स रखिए और 17 यहाँ पर प्लस में है तो बराबर की साइड में जाकर माइनस में हो जाएगा। तो 19 में से दोस्तों आप 17 माइनस कर देंगे तो आपका जो है 2 आंसर आ जाएगा एक्स बराबर में। दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको हिंट दे देता हूँ। देखिए इन दोनों को मल्टीप्लाई किया गया है।